हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका StudyIQ IAS Hindi पे। मैं ललिता दहिया। दोस्तों, एक बड़ी खबर सामने आ रही है। china ने Sikkim से मात्र 150 किलोमीटर की दूरी पर अपने j-20 स्टील्थ लड़ाकू विमानों को तैनात किया है। एक बड़ी खबर है। यहाँ पे हम खबर पे जाने से पहले यदि china की वर्तमान रणनीति को देखें तो china और भारत के बीच में सीमा विवाद है। निश्चित तौर पे यदि हम भारत और china की सीमाओं का अवलोकन करें तो इसे पश्चिमी क्षेत्र बोलते हैं, इस पूरे रीजन को, यहां से लेके यहां तक इस पूरे रीजन को। ये मध्य क्षेत्र है भारत और china के बीच में, यहाँ नेपाल हो गया, भूटान हो गया, Sikkim से लेके पूरे उत्तर पूर्व तक का ये ईस्टर्न सेक्टर है। यदि आप वर्तमान संदर्भ में china की कुछ करतूतें देखोगे तो ईस्टर्न सेक्टर पे china का फोकस रहा है। हाल ही में मैंने ही कवर किया था कि अरुणाचल प्रदेश के कुछ क्षेत्रों का नाम, कुछ जिलों का नाम china ने बदला था और हमेशा से इस अरुणाचल प्रदेश के तवांग क्षेत्र पे china अपना दावा करता रहता है और china एग्रेसिव हुआ है इस पूरे के पूरे ईस्टर्न सेक्टर को लेके। हालांकि वेस्टर्न सेक्टर पे भी लद्दाख, पूर्वी लद्दाख में हम china की आक्रामकता को देख चुके हैं। ध्यान रखिएगा, न केवल भारत बल्कि अपने सभी पड़ोसी देशों के संदर्भ में china इस तरीके की जो हरकतें हैं, इस तरीके की जो कार्यवाहियां हैं वो कर रहा है। अतः हमें china की किसी भी गतिविधि को हल्के में नहीं लेना चाहिए। आज की इस संक्षिप्त परिचर्चा में हम इस पूरे मुद्दे की चर्चा करेंगे। सबसे पहले मुद्दा जानते हैं, ध्यान रखिएगा। मुद्दा ये है कि भारत के Sikkim के पास जो एलएसी सीमा है वहां से मात्र 150 किलोमीटर की दूरी पर china ने अपने सबसे उन्नत लड़ाकू विमान j-20, इन्हें माइटी ड्रैगन भी बोल, बोला जाता है, ये पांचवी पीढ़ी के लड़ाकू विमान है, इनको तैनात किया है। यहाँ पे ये जानकारी कैसे सामने आई तो भूस्थानीय खुफिया जानकारी एक फर्म है ऑल सोर्सेज एनालिसिस, इसने उपग्रह चित्र जारी किए हैं और इन उपग्रह चित्रों के माध्यम से ये पता लगाया गया है कि छह ऐसे पांचवी पीढ़ी के लड़ाकू विमान china ने इस लोकेशन पे, ध्यान रखिएगा यदि मैं एग्जैक्ट लोकेशन बताऊं तो ये Sikkim है, Sikkim के नजदीक तिब्बत में ये शिगात्से एयरबेस है china का, इस शिगात्से एयरबेस पे इन छह लड़ाकू विमानों को तैनात किया है। ये देखिए, ये सैटेलाइट पिक्चर आई है और इस सैटेलाइट पिक्चर में ये बिल्कुल स्पष्ट तौर पे दिख रहा है कि ये जो छह लड़ाकू जो j-20 फाइटर एयरक्राफ्ट हैं ये यहाँ पे तैनात हो चुके हैं। मसला गंभीर है। यहाँ पे अब हम यदि आगे चर्चा करें कि china ने आ, सबसे पहले तो मैंने बता दिया कि उपग्रह चित्रों के माध्यम से हमें पता लगा है और इस बात को भारत की सेना के द्वारा भी स्वीकारा गया है कि हाँ ऐसी स्थिति वास्तविक है, क्योंकि उपग्रह चित्रों में साफ तौर पे दिख रही हैं इन जहाजों की जो जेट्स हैं इनकी लोकेशन। यहाँ पे चीन का इरादा क्या है तो china ने ऑफिशियली कुछ नहीं कहा है, लेकिन हम इसे china का रूटीन गतिविधि नहीं मान सकते। हो सकता है china पर्पजली उद्देश्य आधारित किसी रणनीति के तहत ये कर रहा हो, क्योंकि वर्तमान में जैसा कि मैंने कक्षा की शुरू में बताया, वर्तमान में जो ये वाला पोर्शन है, यानी ये जो अरुणाचल प्रदेश और ईस्टर्न जो सेक्टर है, दोनों देशों के बीच जो ईस्टर्न सेक्टर की सीमाएं हैं, वहां पे china काफी समय से एग्रेसिव नीति अपना रहा है। तो भले ही china का कोई स्टेटमेंट नहीं आई है, लेकिन हम इसको हल्के में नहीं ले सकते हैं, ध्यान रखिएगा। यानी हो सकता है कि अरुणाचल प्रदेश और Sikkim के पूर्वी क्षेत्र में china यथास्थिति को बदलने का इरादा रखता हो। हालांकि ये पहली बार नहीं है जब तिब्बत में जे ट्वेंटी लड़ाकू विमानों की तैनाती की गई है। 2020 से 23 के बीच शिनजियांग के होटन प्रांत में भी इन लड़ाकू विमानों को देखा गया था। यानी अभी हम फाइनली कुछ कयास नहीं लगा सकते हैं, लेकिन china की इस क्रिया को हम हल्के में भी नहीं ले सकते हैं। एनीवे, अब Sikkim के Sikkim में सीमा के पास ये जो लड़ाकू विमानों पर है, उसके उस पर भारत की क्या प्रतिक्रिया है? वायुसेना ने कहा है कि जे ट्वेंटी तैनाती के बारे में उन्हें जानकारी है, लेकिन उन्होंने इस प्रकार की नवीनतम जो तस्वीरें हैं उस पर टिप्पणी करने से इनकार कर दिया। हालांकि हमारी सेना के द्वारा ये कहा गया है, रक्षा अधिकारियों ने ये कहा है कि हम पिछले डेढ़ साल से जो एलएसी है और विशेष तौर पे जो ईस्टर्न सेक्टर है, जिसमें अरुणाचल प्रदेश का तवांग सेक्टर, Sikkim, वहां पे चीनी सेना की आक्रामकता और तैनाती पर कड़ी नजर बनाए हुए हैं। यहाँ पे एक बात और समझने की है दोस्तों कि भारत में पर्याप्त लड़ाकू विमानों की कमी को देखते हुए चीन द्वारा जो ये जे ट्वेंटी की तैनाती है, ये भारत के लिए बड़ा बड़ी चिंता का विषय है। हालांकि भारत के पास क्या है, इससे लड़ने का क्या उपाय है या फिर इसकी इसकी प्रतिक्रिया देने का क्या उपाय है, तो हमारे पास फ्रांस निर्मित राफेल्स हैं। अभी मैं लोकेशन की भी बात करूंगी। तो भारत की सेना का ये स्टैंड है कि हम कड़ी नजर बनाए हुए हैं आ, क्या china की गतिविधियों पे, विशेष तौर पे इस रीजन में जहां पे china पिछले एक डेढ़ साल में काफी एग्रेसिव मोड में दिखा है। अब यदि हम इस जे ट्वेंटी स्टील्थ विमान के ऊपर कुछ बात कर लें तो मैंने आपको शुरू में ही बताया लड़ाकू विमान है, पांचवी पीढ़ी का है, स्टील्थ तकनीक से युक्त है। तिब्बत के शिगात्से में इनको तैनात कर दिया गया है। यदि अब हम इनके आधुनिकीकरण की बात करें तो ध्यान रखिएगा, माइटी ड्रैगन भी बोला जाता है इनको, 2017 में सेवा में लाया गया था। स्टील्थ लड़ाकू विमान अत्यधिक सेंसरों से सुसज्जित है, साथ ही इसका निरंतर आधुनिकीकरण किया जा रहा है। यदि हम बात करें तो इसमें हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइलें लगी हुई हैं, जिनमें पीएल पंद्रह लंबी दूरी की हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है जो 300 किलोमीटर तक टारगेट कर सकती है। तो ये काफी आधुनिक है। यदि हम अमेरिका के एफ थर्टी फाइव से इनकी कंपैरिजन करें तो दोनों में हमें अंतर नहीं देखने को मिलता। कुछ विशेषज्ञों ने, रक्षा विशेषज्ञों का और तकनीकी विशेषज्ञों का ये भी कहना है कि जो j-20 है ये कई मामलों में एफ थर्टी फाइव यानी जो अमेरिका के लड़ाकू विमान है उनसे भी ज्यादा आधुनिक है। ध्यान रखिएगा, एफ थर्टी फाइव की तुलना में अधिक गोला बारूद ले जा सकता है। ये है स्टैंड अलग अलग विशेषज्ञों का। तो ऐसे में चिंता का विषय है। भारत का क्या जवाब है, भारत का क्या स्टैंड है? तो यहाँ पे हमारे पास 36 फ्रांसीसी राफेल लड़ाकू विमान हैं जिनके माध्यम से हम j-20 लड़ाकू विमानों का मुकाबला कर सकते हैं। और इसी के संदर्भ में पश्चिम बंगाल के हासीमारा यानी जहां पे इन्होंने अभी इनको छह लड़ाकू विमानों को तैनात किया है, उससे मात्र 300 किलोमीटर की दूरी के आसपास पश्चिम बंगाल के हासीमारा में हमारा भी हमने भी 16 राफेल विमानों का जो स्क्वाड्रन है उसको तैनात कर रखा है। यानी भारत की भी पूरी तैयारी है अगर ऐसा कोई संदर्भ उभर के आता है तो। हालांकि तैनाती का अनिवार्य तौर पे ये मतलब नहीं ले सकते हैं, क्योंकि इससे पहले भी अलग अलग क्षेत्रों में तैनाती हुई है कि china युद्ध ही करने वाला है, लेकिन china की किसी भी क्रियाविधि को, किसी भी हरकत को हल्के में नहीं लिया जा सकता है। जैसा कि भारतीय सेना ने कहा कि वो कड़ी नजर बनाए हुए हैं और साथ ही हमारे पास भी व्यवस्था है कि हम china का प्रत्युत्तर दे सके। अब यहाँ पे मैं यदि बात करूं भारत और china के संदर्भ में, china लगातार इस पूरे रीजन में अपनी भौतिक अवसंरचना को बढ़ाने का काम कर रहा है बड़े स्तर पे, चाहे लद्दाख की बात हो, चाहे हम ईस्टर्न सेक्टर की बात करें। और इसी के संदर्भ में आज की तिथि में भारत भी china को हल्के में नहीं ले रहा है। भारत भी बड़े स्तर पे इस पूरे रीजन में अवसंरचनात्मक विकास कर रहा है, जिसमें अलग अलग सुरंगें हो सकती हैं, अलग हाई पीक्स पे रोड कनेक्टिविटी हो सकती है। इस तरीके के अलग अलग प्रयास भारत भी कर रहा है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे एक बात और समझने की है कि हम पाकिस्तान को, पाकिस्तान के बजाय हमें ज्यादा फोकस china पे करने की जरूरत है, क्योंकि यदि हम पाकिस्तान की सिचुएशन को देखेंगे ना तो आर्थिक स्थिति में पाकिस्तान कहीं स्टैंड नहीं करता भारत के सामने। यदि सैनिक तकनीक और आधुनिकीकरण के नजरिए से देखें तो भी स्टैंड नहीं करता। राजनीतिक नजरिए से पाकिस्तान में लोकतंत्र है ही नहीं, वहां पे एक तरीके से जिगजैग सिचुएशन चलती रहती है, कभी सेना के हाथ में शासन है, कभी जनता की चुनी हुई सरकार के हाथ में। तो पाकिस्तान हमारा मुख्य प्रतिस्पर्धी है ही नहीं, हमारी मुख्य प्रतिस्पर्धा है china से। तो china को ध्यान में रखते हुए हमारी पॉलिसी बड़े स्तर पे निर्मित होनी चाहिए। हालांकि इसका मतलब ये नहीं है कि हम पाकिस्तान को बिल्कुल इग्नोर कर दें और पाकिस्तान के समक्ष जो सीमाएं हैं उनको, उनका फोकस हटा के यहाँ कर दे। बैलेंस करना पड़ेगा, लेकिन ज्यादा फोकस हमें china पे करने की जरूरत है, क्योंकि एक बड़ा कंपटीटर आज यदि है तो china है। बड़ी आ, हमें चिंता करने की जरूरत है तो वो ज्यादा china से करने की जरूरत है। तो ये पूरा का पूरा मुद्दा था। आपका क्या कहना है इस पूरे मसले पे, अपने विचार कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसके साथ ही 2025, 26 या 27 में आप UPSC का अटेम्प्ट देना चाहते हैं।
बेहतर तरीके से प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप हमारे P2I फाउंडेशन बैच से जुड़ सकते हैं। 10 जून से शुरू हो रहा है। एडमिशन लेना है तो एल डी लाइव कोड का प्रयोग करना है आपको। StudyIQ की ऐप या वेबसाइट पे जाना है या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, वहां पे जाके एडमिशन ले सकते हैं। मात्र सत्ताईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आपको ये बैच मिल रहा है। देर किस बात की, फटाफट जाइए, एल डी लाइव कोड का प्रयोग कीजिए, एडमिशन ले लीजिए। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे Telegram channel Lalita Dahiya academy, Instagram और फेसबुक पेज पे। आशा करती हूँ परिचर्चा अच्छी लगी होगी। मिलेंगे इसी तरीके की अगली परिचर्चा में। Thank you so much.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.